तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ दो बॉटल पकड़ा हुआ है एंड ये दोनों बॉटल शैम्पू का है। फ्रेंड्स इस शैम्पू को मैंने अपने घर पर ही तैयार किया है। एंड फ्रेंड्स पता है इस शैम्पू का सबसे खास बात क्या है, इस शैम्पू से आपको बहुत अच्छा झाग मिलने वाला है। तो इससे आपके हेयर बहुत अच्छे से क्लीन होंगे। एंड फ्रेंड्स ट्रस्ट में इस शैम्पू के यूज़ से आपको कंडीशनर का ज़रूरत भी नहीं होगा। फ्रेंड्स मैं आपको ट्रूली बता रही हूँ, मैं अपने लाइफ में, पूरे लाइफ में सिर्फ एक दिन ही कंडीशनर का यूज़ की हूँ एंड उसके बाद से मैंने कभी भी कंडीशनर का यूज़ नहीं किया एंड मैं हमेशा इसी शैम्पू का यूज़ करती हूँ। तो फ्रेंड्स चलिए हम बात करते हैं इस शैम्पू को बनाना कैसे है। फ्रेंड्स इस शैम्पू को बनाने के लिए आपको तीन चीज़ का ज़रूरत होगा। जो सबसे पहला चीज़ है वो है रीठा। फ्रेंड्स मैंने यहाँ सौ ग्राम रीठा लिया है। एंड फ्रेंड्स जब आप इस शैम्पू को बनाएंगे तो आपको लोहे का कढ़ाई का यूज़ करना है। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कोई भी बर्तन यूज़ कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट लोहे का कढ़ाई यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छा बेनिफिट होगा। जो सेकेंड चीज़ मैंने यहाँ डाला है वो है सिकाकाई। एंड जो थर्ड चीज़ मैं यहाँ डाल रही हूँ ये है आंवला, सूखा हुआ आंवला। फ्रेंड्स ये तीनों चीज़ को आपको लोहे का कढ़ाई में डालना है। एंड फ्रेंड्स डेढ़ लीटर पानी इसमें आपको डाल देना है एंड पूरे रात के लिए बारह घंटे के लिए आपको ऐसे ही छोड़ देना है ढककर। फ्रेंड्स बारह घंटे बीत चुके हैं एंड फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा बहुत झाग आ गया है एंड ये बिल्कुल अच्छे से फूल चुके हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इनका जो साइज है ये थोड़ा सा बड़ा बड़ा हो गया है। एंड जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है ये है हमें इसे पकाना है। फ्रेंड्स आपको शुरू में क्या करना है, स्टार्टिंग में आपको हाई फ्लेम में इसे उबालना है। जब ये फर्स्ट, फर्स्ट टाइम उबल जाए तब आपको इसे लो फ्लेम में 45 मिनट के लिए पकाना है। फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं लगभग ये फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट हो चुके थे उस टाइम का ये वीडियो क्लिप है। तो फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं इसका जो पानी का कलर है ये थोड़ा चेंज हो गया है एंड इसमें थोड़ा सा गाढ़ापन आ गया है। तो जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा वैसे वैसे ये जो पानी है ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा एंड इसका कलर भी थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। ठीक है, आपको बात समझ में आ रहा है। तो फ्रेंड्स मैंने इसे 45 से 50 मिनट तक बिल्कुल लोवेस्ट फ्लेम में पका लिया है। एंड फ्रेंड्स आप अच्छे से नोटिस कर सकते हैं कि ये बिल्कुल अच्छे से पक चुका है एंड इसका कलर जो है ये बिल्कुल डार्क हो गया है एंड इसका थिकनेस भी आप अच्छे से नोटिस कर सकते हैं, ये बिल्कुल गाढ़ा सा बनकर तैयार हुआ है। तो अब हम गैस ऑफ कर देते हैं एंड इसे थोड़ा देर ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तब आप देख सकते हैं ये ऊपर से थोड़ा सा ब्लैक दिखेगा, बट एक्चुअल में ये ब्लैक नहीं होता है, ये थोड़ा सा ब्राउनिश होता है, बस ऊपर से आपको ब्लैक ब्लैक सा नज़र आएगा। तो जब ये ठंडा हो जाए तब आपको हाथ से कुछ इस तरह से इसे मसलना है ताकि इसमें जो गुडनेस बचा हुआ है वो भी इस शैम्पू में आ जाए, इस लिक्विड में आ जाए। फिर जो एक्स्ट्रा मटेरियल है उसे आपको हाथ से छानते हुए, थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे बाहर निकालना है एंड अलग से एक प्लेट में रखना है। एंड फ्रेंड्स आप इसे दोबारा से सुखा कर फिर से यूज़ में ला सकते हैं एंड शैम्पू बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स ये हमारा जो शैम्पू है ये बनकर रेडी है, बट हम अभी हम इसे डायरेक्टली बॉटल में नहीं ट्रांसफ़र कर सकते। हम इसे आ, कोई भी पतला कपड़ा से छान लेंगे, उसके बाद ही इसे हम बॉटल में डालेंगे। तो मैंने यहाँ एक पुराना दुपट्टा का यूज़ किया है क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा था तो इसलिए मैंने छन्नी का यूज़ नहीं किया। फ्रेंड्स आप कोई भी पतला कपड़ा यूज़ में ला सकते हैं इसे छानने के लिए। दुपट्टा भी सही है इसे छानने के लिए, बहुत अच्छे से छन जाता है। फ्रेंड्स यहाँ आप अच्छे से देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ झाग निकल रहा है। मैंने इसमें कोई शैम्पू ऐड नहीं किया है, ये शिकाकाई के वजह से इसमें झाग निकल रहा है। एंड फ्रेंड्स आपको ना कुछ इस तरह से प्रेस करते हुए जो स्मूथ पल्प है इसे आपको बाहर निकालना है। ये आपके हेयर के लिए बहुत अच्छा बेनिफिट देगा। आपको थोड़ा सा मेहनत ज़रूर करना होगा, बट आपको ना मस्त रिजल्ट मिलेगा इससे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इसे छान लिया है। एंड छानने के बाद आप कोई भी बॉटल में इसे ट्रांसफ़र कर दीजिए। तो मैंने यहाँ एक पानी का बॉटल लिया है, इसमें मैं यहाँ इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप कीप के हेल्प से भी इसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बट मेरे पास अभी कीप अवेलेबल नहीं है तो इसलिए मैंने ऐसे ही डालना स्टार्ट कर दिया। इसमें ट्रांसफ़र करने के बाद भी मेरा थोड़ा सा शैम्पू बच जा रहा था, तो इसलिए मैंने दूसरा बॉटल लिया है। आप कोई सा भी बॉटल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पंप लाइक बॉटल लिया है, इसे मैंने अमेजन से परचेज़ किया था। फिर मैं यहाँ इसे फिल कर रही हूँ। फ्रेंड्स अब मैं क्या करूँगी, ये जो छोटा वाला बॉटल है इसमें मेरा जो फेवरेट शैम्पू है जो मैं इसे नॉर्मली यूज़ करती हूँ, वही शैम्पू को दो से तीन शैम्पू मैं इसमें डाल दूँगी। ऐसा करने से क्या होगा ये चीज़ मैं आपको बता रही हूँ। फ्रेंड्स जब आप अपने बालों पर तेल लगाते हैं तो अगर इसमें आप शैम्पू मिक्स नहीं करेंगे तो ये इतना ज़्यादा आपको झाग नहीं दे पाएगा। तो इसलिए आपको एक बॉटल में ना शैम्पू भी ऐड करके रखना है, ताकि जब आप ऑयलिंग किए हैं तब ये छोटा वाला शैम्पू से वॉश कर लीजिए अपने हेयर को, एंड जब आप ऑयलिंग नहीं किए हैं तब ये बड़ा वाला बॉटल से आप वॉश कर लीजिए। एंड फ्रेंड्स आपको ना इसे बनाते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको ग्लव्स पहनना है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ ग्लव्स नहीं पहना था इसलिए मेरा हाथ बिल्कुल काला हो गया है, तो आपको ग्लव्स ज़रूर पहन लेना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा शैम्पू है ये यूज़ करने के लिए बनकर रेडी है, तो आप इसे प्लीज़ अपने घर पर बनाइए एंड अपने बालों का सलामती चाहते हैं ना तो इस शैम्पू को यूज़ ज़रूर कीजिए। आपको बहुत अच्छा बेनिफिट होगा, बहुत मस्त रिजल्ट मिलेगा आपको। बस एक बार आप इसे यूज़ करना स्टार्ट कीजिए। तो अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया, थोड़ा सा भी इफ़ेक्टिव लगा, तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।